नमस्कार दोस्तों, भगवान आप सभी का भला करे और आपकी सारी इच्छाएं मनोकामनाएं प्रिय हो। दोस्तों आज मैं आप सभी को इस हाथ से रिलेटेड महत्वपूर्ण जानकारी व्यक्त करूंगा और यहाँ पर आपकी जो मेन क्वेरीज हैं उसको कवर करने के पहले ओवरऑल पाम रीडिंग के अंतर्गत सबसे पहले आपकी फिंगर के एनालिसिस के बाद पूरा पाम रीडिंग और आपके क्वेरीज के आंसर भी इवन दिया जाएगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फिंगर के लेंथ आपके पाम के कंपैरिजन में थोड़ी शॉर्ट है, जो एक फास्ट डिसीजन मेकिंग हैबिट को थोड़े जल्दबाजी और हड़बड़ी किस्म के नेचर को भी दर्शाता है। इसके अंतर्गत इंस्टेंट डिसीजन लेना, अपने थॉट्स के ऊपर बहुत जल्दी काम करने लगना, जिस बात से इंस्पायर्ड, मोटिवेटेड या इन्फ्लुएंस हुए हैं कुछ समय के अंतराल में वो काम करके दिखाना, ये सब आपके बेसिक नेचर में रहेगा। पेशेंस कम होता है क्योंकि किसी भी चीज़ को पाने की चाहत ज़्यादा होती है। साथ ही आपके अंदर थोड़ा डोमिनेटिंग नेचर भी रहेगा क्योंकि दूसरों को कम सुनने की आदत शॉर्ट फिंगर वाले जातकों में ज़्यादा होती है और जब शॉर्ट फिंगर हो और थंब बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो तो एक तो इंस्टेंट डिसीजन लेते हैं, अपने थॉट्स को बहुत जल्दी एक्शन के रूप में कन्वर्ट करते हैं और उसको उस पर अड़िग रहते हैं, उसमें चेंजेस नहीं करते। कई मरतबा ये भी रहता है कि समझ में आ, आ जाता है कि यहाँ नुकसान हो गया है, यहाँ गलत जा रहे हैं, लेकिन एक बार जो निर्णय लिया उसका रिजल्ट प्रॉपरली देखना या आपके नेचर में देखने को मिलेगा। क्योंकि देखिए क्या है कि थंब जो है हमारे डिसीजन टेकिंग स्किल को रिप्रेजेंट करता है, हमारे मेंटेलिटी को बताते हैं, और थंब जब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग पाम में देखने को मिले तो ये बहुत हठी किस्म का नेचर अथवा ज़िद्दीपन को दर्शाता है। इस कंडीशन में सच सुनना, सच का साथ देना, झूठ, फरेब, धोखेबाजी अथवा जो मीठी बोली होती है, दिखावटीपन होता है, इन सारी चीज़ों से बहुत ज़्यादा दूर देखने को मिलते हैं। तो शॉर्ट फिंगर है तो इंस्टेंट डिसीजन लेना कई मरतबा ठीक भी साबित होता है, जहाँ दूसरे लोग सोच रहे हैं वहाँ पर आप अपना काम भी ख़त्म कर देते हैं। लेकिन इससे ट्रबल तब आती है जब आप शॉर्ट टर्म जो गोल्स है उसको लेकर के चल रहे हों। इसीलिए जब भी कोई डिसीज़न लें, दूरदर्शिता रख करके लें, थोड़ा एनालिसिस करने के साथ, पेशेंस के साथ लें, मोस्ट प्रोबेबली कोई दिक्कत नहीं आएगा। अब जैसे डोमिनेटिंग नेचर है तो ये इंडिपेंडेंट नेचर को दर्शाता है, तो किसी के अंडर में कंफर्टेबल वर्क नहीं कर पाते हैं, खुद के अंडर में दूसरों को रख अच्छे से काम निकलवाने की काबिलियत आपके अंदर अच्छी रहेगी। और आपके हथेली में सूर्य थोड़ा डिस्टर्ब भी है, इसलिए आपको जॉब के रिगार्डिंग ट्रबल एंड रिलेशन में भी ट्रबल आया है, उस पर अभी आगे चल करके चर्चा किया जाएगा। बाकी फिंगर के बीच में जब ऐसे गैप मेंटेन होता है तो ये अधिक खर्चीलेपन को दर्शाता है, जिसके कारण खर्चों पर नियंत्रण कम देखने को मिलता है। और नॉर्मली यहाँ देखा जाए तो लिटिल फिंगर जब इंडिपेंडेंट होती है तो आप जैसे जातक सुन सबकी लेते हैं, लेकिन करते अंततः अपने मन की है। यहाँ जो लिटिल फिंगर है वो तकरीबन आपके थर्ड फिंगर के फर्स्ट पोर तक पहुँच रहा है, तो उस कंडीशन में जो कम्युनिकेशन स्किल, मार्केटिंग स्किल अथवा वर्क मैनेजमेंट होता है वो अच्छा देखने को मिलता है। जो भी काम आप अपने हाथ में लेंगे अपने ओर से हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स डाल उस काम को परफेक्टली डन कर पाने में सक्षम रहेंगे। थर्ड और फर्स्ट फिंगर के लेंथ में थर्ड फिंगर की लेंथ स्ट्रॉन्ग है, जो एक रिस्क टेकर बनाता है। कोई भी नया काम शुरू करने से घबराहट नहीं होती है और ये सेल्फ मेड यहाँ पर्सनैलिटी को भी डिनोट करता है, तो खुद के मेहनत पराक्रम से ही जीवन में अच्छे खासे जो है तरक्की कर पाने के योगों को यह दर्शाता है। फिंगर के जो नोट्स हैं वह यहाँ डेवलप क्लियर कट नहीं है, जिसके अंतर्गत ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग माइंडसेट दे देता है, डिसीजंस प्रॉपरली ले नहीं पाते हैं और किसी न किसी व्यक्ति विशेष के गाइडेंस या सपोर्ट की आवश्यकता पड़ती है डिसीजन लेने में। फेलेंजस व इंटरनल मार्क्स दोनों यहाँ पर डेवलप ठीक है, तो स्टेमिना, एनर्जी, रोग प्रतिरोधक क्षमता ठीक रहेगा। और जैसा कहा गया थंब का साइज स्ट्रांग है, तो इस कंडीशन में ये ओपन माइंडेड किस्म का नेचर देता है, इसीलिए हर व्यक्ति को अपने लाइफ में एक्सेप्ट करने वाले भी रहते हैं। और फिंगर पे यहाँ पर आपके सीधे खड़ी रेखा भी है जो मित्रतापूर्वक स्वभाव को भी दर्शाता है। आपके हथेली में यव का चिन्ह है तो ये सिक्स सेंस इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग देता है, जिसका तात्पर्य होता है पूर्वानुमान अथवा आभास। इस कंडीशन में कहीं ना कहीं पहले से ही इंडिकेशन आपको आने लगेंगे, चाहे वो सपनों के माध्यम से आए या फिर ऐसे नॉर्मली अचानक से कुछ आप बोल पड़ें तो वो सच बैठेगा। अगर आप मेडिटेशन करें, धार्मिकता आपके अंदर इस कंडीशन में बहुत ज़्यादा, ये तो साफ साफ देखने को मिल रहा है। और इस कंडीशन में जो सेवा भाव किस्म का नेचर होता है वो भी बहुत अच्छा देखने को मिलता है। बस मेडिटेशन अगर थोड़ा और कर लें तो इन सारी चीज़ों में और ज़्यादा बढ़ोतरी होगा। और यहाँ देखा जाए तो सेकंड जो फेलेंज है वो आपका डेवलप परफेक्ट है, और जब सेकंड फेलेंज डेवलप्ड अच्छा देखने को मिले तो उस कंडीशन में लॉजिकल पावर अच्छी देखने को मिलती है। लॉजिकल पावर का मतलब ये रहता है कि एक प्रकार से तथ्यों के साथ काम करने की चेष्टा अच्छी पाई जाती है। आप कभी भी किसी के सामने जल्दी झुकेगा नहीं, क्योंकि आपके अंदर सेल्फ रिस्पेक्ट ज़्यादा देखने को मिलेगा। पाम का जो आपका साइज़ है वो आपकी लंबाई में अच्छा जा रहा है, जिसके कारण ये lots of dream desire ambition को, जीवन के प्रति बड़ी सोच, अप्रोच को यहाँ पर रिप्रेजेंट करता है। और अब यहाँ पर आते हैं एक एक पर्वत कर, तो जुपिटर से स्टार्ट करते हैं। तो आपका जो जुपिटर माउंट है वो यहाँ पर डेवलप्ड बिल्कुल नॉर्मल है। यहाँ पर देखिए जुपिटर माउंट में थोड़ा बहुत भी आस पड़ोस से मांसल जब कम होने लगता है तो उस कंडीशन में फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी आती है। और आपके हथेली में क्या है कि अनेकों शाखाएं यानी रेखाएं आपके लाइफ लाइन पर आ रही है, और ये जितनी भी रेखाएं हैं ये सब के सब फैमिली स्ट्रेसेस को ही डिनोट करती है। कई मरतबा अपने एग्रेशन के कारण भी दिक्कत आई है, कई मरतबा फैमिली लाइफ, मैरिड लाइफ के रिगार्डिंग भी दिक्कत आई है। जितनी ये सारी हॉरिजॉन्टल लाइन है ये सब के सब फैमिली टेंशन, प्रेशर, ट्रबल को ही इंडिकेट करती है। इस कंडीशन में सिर्फ एक ही रास्ता होता है कि जुपिटर को स्ट्रॉन्ग करना, और जुपिटर स्ट्रॉन्ग होता है सेवा भाव से, गुरु बनाने से। तो अगर जीवन में गुरु हैं तो उनका जो है आप कृपा लीजिए, आशीर्वाद मांगिए, उनके सिद्धांतों पे चलिए, उससे आपको लाभ फिर देखने को अच्छा मिलेगा। वैसे यहाँ की आड़ी रेखा है ये सीधे बताती है कि आप सेवा भाव किस्म के इंसान है। देखिए क्या होता है कि जुपिटर जो है हमारे धर्म कर्म को सबसे पहले, फिर शादीशुदा जीवन को, फिर हमारे ज्ञान को, इन सब चीज़ों को रिप्रेजेंट करते हैं। और जब यहाँ पर आड़ी रेखा देखने को मिले तो इस कंडीशन में दया भाव किस्म का व्यक्तित्व होता है, ये सिंपैथेटिक नेचर देता है। दूसरों का दुख दर्द समझना, खुद से जीतना हो सकता है, दूसरों को सहयोग प्रदान करना, धार्मिक रहना, तमाम तरह के धर्म ग्रंथ एवं रहस्यमय विद्याओं के प्रति रुचि होना। दानवीर किस्म का नेचर ऐसा रहेगा कि कोई कुछ भी मांगने आ जाए मना नहीं कर सकते अपने मुँह से, कुछ ना कुछ देंगे, खाली हाथ नहीं जाने देंगे। एनिमल लवर, पेट लवर, ये सब भी देखने को मिलते हैं। तो ये फॉर्मेशन तो बहुत बढ़िया है। देखा जाए तो इस कंडीशन में सिर्फ गुरु का सानिध्य ले लीजिए, गुरु की आशीर्वाद लेते रहिए, आपको मोस्ट प्रोबेबली जो फैमिली लाइफ के रिगार्डिंग ट्रबल है वो खत्म होगा। वैसे आपका सूर्य बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब है, इस कारण से आपको ट्रबल आ रहा है, लेकिन यहाँ पर जुपिटर की ब्लेसिंग जैसी आ गई बेहतरीन, क्योंकि आपको आसानी से मिल जाएगा। आपका जुपिटर बहुत हद तक सही रिस्पॉन्स कर रहा है, बस थोड़ा सा इसको और पावर मिल जाए, सारी चीज़ें सेटल कर देगा। जुपिटर ही एकमात्र ऐसा ग्रह है अथवा हथेली में ऐसा स्थान है, अगर ये सही हो गया तो हथेली के सवा लाख दोषों को ख़त्म कर देता है। तो इसके बाद सांसारिक सुख, पारिवारिक सुख, दाम्पत्य सुख, नाम, इज्जत, शोहरत, जो प्रतिष्ठा सम्मान जो हम कहते हैं, जिसके अंतर्गत सभी आ जाता है, धन, वैभव, कीर्ति, सब, ये सब आपको फिर अच्छे से देखने को मिलेगा। फिर दिक्कत इतनी रहने ही तकरीबन नहीं वाली है। अभी यहाँ पर देखिए आपके शनि के क्षेत्र के बारे में, तो शनि पर आप देखेंगे कि यहाँ पर आपकी जो भाग्य रेखा वो कंटिन्यू नहीं पहुँच रही है। क्या होता है कि भाग्य रेखा जब कंटिन्यू नहीं आती है तो उस कंडीशन में जो इच्छा अरमान है वो थोड़े पेंडिंग देखने को मिलते हैं, संतुष्टि जल्दी नहीं मिलता है, काम आसानी से नहीं बनता है, रुक करके देरी से काम बनता है। अब जैसे फेट लाइन पर आप फोकस करेंगे तो आपका फेट लाइन सीधे मून के एरिया से आ रहा है, मून से निकला हुआ फेट लाइन यह दर्शाता है कि आप बचपन से तकरीबन अपने सारे मन का काम करते आ रहे हैं। आपका मन का काम होने के कारण ही ये comfortable life style, satisfactory earning जैसी चीज़ें देता है, जन्म स्थान से दूर ग्रोथ देता है, शादी के तत्पश्चात तरक्की भी देखने को मिलती है और बाहरी दुनिया लोगों के द्वारा प्रेम, दुलार, प्यार, इज्जत, सम्मान ये भी मिलता है, मदर से सपोर्ट भी मिलता है। जन्म स्थान से दूर ग्रोथ का मतलब ये रहता है कि लोगों के सहयोग और प्रोत्साहन के कारण जो तरक्की है, चाहे वो करियर में हो या प्रोफेशनल लाइफ में अथवा पर्सनल लाइफ में भी सेटिस्फेक्शन, ये सब चीज़ें बढ़ता है। तो ये जो है कंफर्टेबिलिटी का बहुत अच्छा साइन है, लेकिन इसमें दिक्कत क्या आ गई कि ये रिजल्ट नहीं दे पा रहा है क्योंकि शनि पर नहीं पहुंच पा रहा है। इसके अलावा शनि पर बहुत रेखाएं हैं जो इस बात का प्रमाण है कि आपके पास जीवन में काम की कमी नहीं रही है, आपका जीवन में भागदौड़ी बहुत रहा है, धनार्जन आपने एक से ज़्यादा माध्यम से किया है, एक समय पर अनेकों काम करने का जो आदत है वो भी आपके अंदर है, ये सब क्लियर कट है। लेकिन जो सेटिस्फेक्शन के लिए लाइन चाहिए वो अभी भी नहीं है। और हल्की हल्की सी जो आड़ी रेखा है वो थोड़ा मूड स्विंग का प्रॉब्लम देती है। तो इस प्रकार की जो हल्की आड़ी रेखा होती है ये बार बार इमोशंस फीलिंग्स में फ्लक्चुएशन देती है और कई मरतबा तो मुंह के पास निवाला आकर के छूटता है इस कंडीशन में, क्योंकि भाग्य रेखा को ये रेखाएं काट रही हैं। इसीलिए आपके पेंडिंग कर्माज है जिसके तहत ही आपको कहीं ना कहीं थोड़े कष्ट अथवा मानहानि जैसे योग भुगतने पड़ रहे हैं। यहाँ पर इसका जो रेमेडी है वो तो आपको whatsapp पर डेफिनेटली शेयर कर ही दिया जाएगा, लेकिन यहाँ पर देखा जाए तो सिर्फ गुरु आपका स्ट्रांग हो जाए, ये शनि भी फिर इतना नेगेटिव आपका रिस्पॉन्स नहीं देगा, क्योंकि इतने टाइम तक तो भाग्य रेखा है ही, हथेली में भाग्य रेखा है। ये सीधे इस बात का प्रमाण है कि आपके जो किस्मत है वो आपके साथ है, बस इसको थोड़ा डायरेक्शन देने की आवश्यकता है, थोड़ा सा अपने जो ब्लॉक है जो उसको सही करने की आवश्यकता है। यहाँ देखेंगे तो आपका जो शनि और सूर्य के बीच में जब इस प्रकार की कोई रेखा पाई जाती है तो इसे विद्या रेखा कहते हैं। तो जो आपका नॉलेज रहेगा उससे दूसरे व्यक्ति को बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा। आपके नॉलेज के, आपके एडवाइस के बदौलत कितने लोगों का काम बन जाएगा या बन भी चुका होगा। यहाँ पर यही एडवाइस है मेरा कि आप कहीं ना कहीं कंसल्टेंसी का अगर काम हो सके, किसी भी चीज़ के रिगार्डिंग अगर कर सकते तो करिएगा, उसमें आपको ट्रबल कभी नहीं आएगा, लाभ ही लाभ है उसमें। अब जो मैं बात कर रहा था सूर्य के ऊपर बार बार, तो सूर्य पर क्या दिक्कत आ रही है कि सूर्य पर हल्का सा आपकी जो रेखाएं हैं हल्की हल्की लेवल पे काट करके जा रही है। तो देखिए सूर्य है हमारा मान सम्मान, इज्जत और सफलता और आपका धन, व्यापार और जॉब भी इवन। तो लाइफ में जो भी सफलता होती है वो सबका कारक सूर्य है। अब आपको क्या हो रहा है कि आप सक्षम हैं लेकिन सफलता नहीं मिल पाता है, और इसी के अंतर्गत जब शनि पर भी आड़ी रेखा हो तो लोन जैसे प्रॉब्लम हो ही जाते हैं। अब क्या होता है कि जब सूर्य पर क्रॉस का साइन हो तो ये रिश्तों में ट्रबल देता है, अपने ही लोगों से धोखा, मिसगाइड या मिसयूज होने के चांसेस बन जाते हैं। सेकंड पॉइंट, चाहे किसी के लिए कितना भी डेडिकेटेड क्यों ना क्यों ना रहे, वो व्यक्ति जो है क्रेडिट नहीं देगा आपको। कितना ही मेहनत लगन से काम क्यों ना करे, क्रेडिट मिलना मुश्किल होता है। जिस पद के या पोजीशन के हकदार होते हैं वो नहीं मिल पाता है, और आपसे कम मेहनत वाला व्यक्ति कहीं ना कहीं आगे निकलते हुए देखने को भी मिलता है। ये सब होता है प्रैक्टिकली, ये सब हर्ट करता है इंटरनली। यहाँ पर देखेंगे तो बिजनेस के रिगार्डिंग हुआ या जॉब के रिगार्डिंग ये सेटिस्फेक्शन नहीं देता है। अनसेटिस्फेक्शन, अनस्टेबिलिटी देने के कारण भी ग्रोथ में ट्रबल आती है। तो इसीलिए ये जो ट्रबल है ये सब के सब पेंडिंग कर्मास के थ्रू ही हो रहा है, और इन सब का रेमेडी भी आपको whatsapp पर सजेस्ट किया जाएगा। और ये सारी चीज़ें सही हो सकती है पूर्णतः, क्योंकि आपके हथेली में भाग्य रेखा का सहयोग है। और अंत में सूर्य ने एक बहुत अच्छा रिस्पॉन्स भी दे दिया कि यहाँ पर ये रेखा सीधे आपके बुध और सूर्य के बीच में जा रही है, जो यशस्वी योग का निर्माण करता है, और उसके अंतर्गत व्यक्ति खुद के दम पर प्रॉपर्टी अर्जित कर पाने में सक्षम होते हैं। और सूर्य रेखा आपके हथेली में है तो संघर्ष में जीवन निश्चित रूप से रहता है, जीवन आसान नहीं होता है, लेकिन उन संघर्षों के बावजूद भी विजय प्राप्त करेंगे, इस बात की फुल गारंटी आपकी mind line दे रही है, क्योंकि mind line स्ट्रेट है। तो कभी हिम्मत नहीं हारते हैं, हर मुसीबत, विपरीत परिस्थिति, परेशानी का सामना डट करके करने वाले पाए जाते हैं। तो ये सूर्य थोड़ा तकलीफ तो दिया, लेकिन वापस आपको इज्जत, सम्मान, प्रतिष्ठा, धन लाभ और उन्नति जैसी चीज़ें भी देने वाला रहेगा निश्चित रूप से। आपके मरकरी के ऊपर जो मल्टीपल्स लाइन है, ये मीठी बोली आकर्षित व्यक्तित्व का निशानी है। मल्टीपल लैंग्वेजेस का नॉलेज ये देता है। इस कंडीशन में क्या रहता है कि मरकरी हमारा इंटेलिजेंसी का कारक है, तो ज्ञान में या लर्निंग में कोई भी कमी होती नहीं है और अपने ज्ञान का सदुपयोग भी कर पाएंगे। यानी जब जब समय विपरीत आपके जीवन में आएगा, आपका बुद्धिमत्ता और ज़्यादा तीव्र हो जाएगा और अच्छे तरीके से आप काम करने लगेंगे। कूल काम जो व्यक्तित्व होता है वो आपका डेवलप ऑटोमेटिकली उस समय होने लगेगा। साथ ही दूसरों को बांधे रखने की शक, शक, जो है सक्षमता, दूसरे लोगों को अट्रैक्ट कर लेने की सक्षमता आपके अंदर बहुत बढ़िया देखने को मिलेगा।
यहाँ पर देखें दूसरे लोगों को ईजिली कन्विंस भी कर पाएंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको मरकरी दे रहा है। और मरकरी पर जब ऐसी लाइन होती है तो सबसे पॉजिटिव पॉइंट ये होती है कि लेटर एज में यानी रिटायरमेंट के बावजूद भी आप वर्क करते हुए पाए जाएंगे, हेल्दी रहेंगे, खुश मिजाज किस्म का व्यक्तित्व है तो खुशी कहीं ना कहीं ढूंढना, दूसरों को खुशी देना, आप सिंपैथेट, जो सिंपैथी है आपका बहुत बेहतरीन है, दूसरे लोग आपके पास आकर के बहुत ज़्यादा रिलैक्स फील करने वाले रहेंगे। हृदय रेखा के अंत में रेखाएं निकल रही हैं जो सेवा भाव किस्म का नेचर अगेन देता है, तो दूसरों की मदद आगे से रह करके करने वाले रहते हैं। हृदय रेखा में देखेंगे तो हृदय रेखा सीधे जुपिटर और आपके सैटर्न के बीच में जा रहा है, तो ये बेसिकली इमोशनल नेचर ही देता है, लेकिन प्रैक्टिकल इमोशनल देता है, प्रैक्टिकल स्पिरिचुअलिटी देता है। इस कंडीशन में अंधी भक्ति नहीं होती। अब क्या है कि आपका जो जुपिटर है ये ज्ञान है, अब जो सैटर्न है वो आपका लॉजिक है, तो लॉजिकल आंसर करना बड़ा पसंद आता है। आप जैसे वो लोग होते हैं जो किसी समूह में बैठे हैं और अगर वहाँ बहुत लंबे समय तक तो कोई वार्तालाप चल रही है तो अंत में कुछ ऐसी बात कह देंगे, सिर्फ दो या तीन पॉइंट कहेंगे, उसमें पूरी की पूरी वार्तालाप ही खत्म कर देंगे। लॉजिकल आंसर एकदम एक्यूरेट आपका बैठेगा, ये फॉर्मेशन देता है। इस कंडीशन में एक नेगेटिविटी ये होती है कि अपने इमोशंस को रिप्रेजेंट प्रॉपरली नहीं कर पाते, इसलिए कोई व्यक्ति ईजिली अंडरस्टैंड आपको नहीं कर पाएगा। अगर आप ऐसा समझ रहे हैं कि आपको लोग समझते हैं तो कहीं ना कहीं आप गलत हैं। तो इस चीज़ का ध्यान रखें और कभी एक्सपेक्टेशन किसी से भी ज़्यादा ना लगाएं, तो ये आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाला रहेगा। अब यहाँ पर आते हैं आपके mind line के फॉर्मेशन के ऊपर। तो आपके mind line पे मल्टीपल स्ट्रेसेस हैं, क्योंकि छोटे छोटे आइलैंड के भी साइंस यहाँ पर है। तो देखिए बचपन से ही कोई ना कोई स्ट्रेसेस मेंटल तो बना ही है आपके ऊपर, और बहुत सारी अनवांटेड रेखाएं भी यहाँ पर आकर के काट के जा रही हैं। तो इस कंडीशन में क्या रहता है कि कुछ ना कुछ मेंटल टेंशन प्रेशर बना ही रहता है, लेकिन आप उन सब पे विजय प्राप्त कर पा रहे हैं क्योंकि mind line के में बायफोर का साइन है। ये बायफोर का साइन इतना पावरफुल होता है कि इसका कोई जितना हिसाब लगाएंगे सब कम है। कोई भी रेखा के अंत में we symbol बनता है उसका पावर बढ़ जाता है। अब इस mind line पर जब we symbol बना तो it means कि जो भी आपने एक्सपीरियंसेस गेन किए हैं उसके बिहाफ पे अच्छे समय पर सही तरीके से सही डिसीज़न लेना, अपने आप को कूल व काम रखना, सिचुएशन हैंडलिंग कैपेसिटी स्ट्रांग हो जाना, मेमोरी शार्प रहना, ग्रेस्पिंग स्किल अच्छी देखने को मिलना। तो ओवरऑल ये mind line स्ट्रेसेस तो बहुत दी, लेकिन अपने खुद के बुद्धिमत्ता के द्वारा और ओवरऑल यहाँ पर मेंटली स्ट्रांग होने के कारण ही उन ट्रबल से निकल पाए। अदरवाइज क्विट करने के चांसेस लाइफ में आपके बहुत आए थे। लाइफ लाइन के उपरांत प्रोग्रेस लाइन जो निकली है पहली, वो निकलते हुए दिख रही है 27 और 28 के एज में, मतलब सबसे बेहतरीन ग्रोथ आपको 26 से लेकर के 28 के बीच में मिला है अपने खुद के मेहनत के द्वारा। और उसके बाद सहयोगी रेखा जुड़ ही गया। ये सहयोगी रेखा को देवदूत रेखा कहते हैं, गार्जियन एंजल लाइन कहते हैं। जब ये रेखा होती है तो बाहरी दुनिया लोगों का या स्पाउस का या किसी न किसी का अथवा अदृश्य शक्ति का भी सहयोग जीवन में रहता है, जिसके कारण जो कष्ट अड़चन बाधाएं हैं वो कम होती है और जो ड्रीम डिजायर एम्बिशन है वो कंप्लीट होता है।
अब ये जो है ये सिचुएशन ख़त्म होते दिख रहा है तकरीबन 48-50 के एज के बाद में। अब रेखाएं जो है मोस्ट प्रोबेबली बाहर की तरफ और अंदर की तरफ झुकती हुई जा रही है, तो इस कंडीशन में फैमिली से ज़्यादा दूर नहीं रह पाते। और आप जेन्युइनली देखिएगा अपने लाइफ में, आप फैमिली के द्वारा ही अफेक्टेड होते हुए बार बार पाएंगे सबसे ज़्यादा अपने आप को। बाकी आप ऐसे इंसान हैं जो घर के बाहर कदम रखते से जीतते, हर परिस्थिति को जीतते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं घर पे आके ध्वस्त होते हैं। तो इसीलिए आपका जीवन रेखा पहले तो बाहर की तरफ झुक रहा था, जो कि वैराग्य की भी भावना देता है, जन्म स्थान से दूर रसने बसने के योग देता है, लेकिन अंततः शुक्र के तरफ आ रही है रेखा, जिसका तात्पर्य यही है कि फैमिली से नहीं रह पाएंगे दूर ज़्यादा। फैमिली के लिए आपको हमेशा देना होगा, रिटर्न टू बैक मिलना थोड़ा सा कम रहेगा। इसलिए जुपिटर यानी गुरु की ब्लेसिंग्स लीजिए, वहाँ से आपको हेल्प डेफिनेटली मिल जाएगा, यानी परिवार का जो सुख है वो निश्चित रूप से देखने को मिलेगा। हल्की हल्की जो रेखा यहाँ पर जनरेटेड है, ये सारी की सारी आपकी व्यापार की रेखा है। तो देखिए व्यापार की रेखाएं भी इतनी ज़्यादा होना अच्छी नहीं होता है, क्योंकि एक सिंगल लाइन में जितनी ताकत होती है वो दस हज़ार लाइनों में नहीं होती है। अब मरकरी की एक लाइन रहती तो फिर सीधा सीधा मतलब यही यही था कि व्यापार फ्लुएंट चलता, बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं। अब इतनी सारी रेखाएं बार बार रुक रुक करके आपका व्यापार चलेगा, लेकिन रेखाएं हैं अंततः ये मरकरी तक आ रही हैं तो सफलता तो देगी। तो बस थोड़ा सा अभी कष्ट में समय चल रहा है, पोलाइटली वे में उसको निकाल लीजिए। मोस्ट प्रोबेबली सैटर्न, सूर्य और जुपिटर का रेमेडी करिए, ऑटोमेटिकली जो तमाम तरह का कष्ट परेशानी है वो हल होगा। देखिए एक चीज़ ये बात ज़रूर है कि आपके शनि पर भी रेखा ऊपर में है और सूर्य पर भी पॉजिटिव लाइन है। ये पॉजिटिव लाइन होना हैप्पी एंडिंग को दर्शाता है। तो जो लोन डेप्ट है या जितनी अभी शिकायतें हैं, ये सब आपके जीवन में ख़त्म होने के पूर्णतः योग हैं। आपका क्या है कि पैसा भी जीवन में आता है लेकिन रुकता नहीं है, खर्चे ज़्यादा बने रहते हैं। कहीं ना कहीं पैसा फंसाना, यानी इसका पैसा फंसाने का मतलब ये निकल के आता है कि इन्वेस्टमेंट करना जो है आपके लिए ज़्यादा ठीक रहेगा। मून का एरिया वैसे डेवलप ठीक है, मून से ही भाग्य रेखा निकली है, तो जो भी मन का रहेगा तकरीबन सब काम कर पाएंगे। यहाँ देखा जाए लेफ्ट पाम में तो यहाँ एक सबसे बड़ा दोष ये आ गया जो मैं बार बार आपको पेंडिंग कर्मा का कह रहा था, वो है यह तिल। शनि हमारे कर्म फलदाता है, हमारे भाग्य के दरवाजा हैं। अब वो चाहे राइट हैंड हो या लेफ्ट हैंड, लेकिन शनि पर अगर नेगेटिव रिस्पॉन्स आ रहा है, it means कि जो भी आप कर्म है वो सब पिछले जन्म का भुगत रहे हैं, इस, इस जन्म में उन कर्मों को सेटल करने आप आए हैं। इसीलिए आप बहुत ज़्यादा मेहनती इंसान हैं, बहुत अच्छे सत्कर्मी इंसान हैं, लेकिन उस प्रकार के रिजल्ट नहीं मिल रहे क्योंकि वो पुराने अभी क्लियर हो रहे हैं आपके, ये समझिएगा आप। तो ये तिल भी उसी चीज़ का प्रमाण है। शनि के फिंगर के ऊपर ये है तो मेहनत तो तबीयत की होती है आपसे, रिजल्ट नहीं मिलता है, मन चाहा या जितना हक में होना चाहिए उतना नहीं मिल पाता है। तो अब पेंडिंग कर्मा तो जाना या पहचानना बहुत मुश्किल है कि क्या किया था क्या नहीं, लेकिन इतना ज़रूर है कि उपायों के द्वारा थोड़ा बहुत इन सारी चीज़ों में धीरे धीरे कर रिलैक्सेशन आने के योग बनते हैं। और इसी में डेप्ट के भी योग बहुत स्ट्रांगली देखने को मिलते हैं, लेकिन जो कर्ज वगैरह कुछ भी ऐसा है तो ये सब भी ख़त्म होने के पूर्णतः योग है, क्योंकि इस, इस जन्म में कहीं ना कहीं कर्म आपके ठीक देखने को मिल रहे हैं।
इसीलिए आप देखिए आपके हृदय रेखा सीधे शनि पर झुकते हुए वी सिंबल का साइन दे रही है। वी सिंबल का साइन बहुत अच्छा होता है, बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स ये देता है। वहीं सूर्य पर भी ट्राइडेंट जो है त्रिशूल की आकृति है और इस कंडीशन में नाम, इज्जत और सफलता निश्चित रूप से मिलती है। जो लोग चल जाते हैं जीवन से वापस कम बैक करते हैं नेम, रिस्पेक्ट और तवज्जो देने के लिए। तो इसीलिए कोई बहुत चिंता वाली बात नहीं है, थोड़ा प्रिकॉशन रखना है, बाकी ओवरऑल सब सेटिस्फेक्शन आपको within the couple of month remedies के द्वारा देखने को मिलेगा। तो यदि सबसे महत्वपूर्ण बात है आपके हाथ के रिगार्डिंग, आशा करता हूँ सभी प्रश्नों का उत्तर मिल गया हो। तब तक आप अपना ध्यान रखें। आपको बहुत बहुत धन्यवाद।